हेलो हेलो हेलो, कैसे हैं गाइस एंड गर्ल्स? ठीक ठाक, मजे में, फिट फाइन। मैं आपको welcome कहता हूं आपके दूसरे कंप्यूटर नेटवर्किंग ट्यूटोरियल में, जो कि ifactner dot com video tutorials का हिस्सा है। और गाइस एंड गर्ल्स, आज हम डिस्कस करेंगे types of computer networks के कंप्यूटर नेटवर्क्स की कितनी टाइप्स होती हैं। तो आप अगर से कोई पूछे कि आप कंप्यूटर नेटवर्क्स के क्या टाइप हैं, तो आप कह सकते हैं कि कंप्यूटर नेटवर्क को आप डिफरेंट तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं कि मसलन कंप्यूटर नेटवर्क एक घर के अंदर भी हो सकता है, एक बिजनेस का भी कंप्यूटर नेटवर्क हो सकता है, एक स्कूल का कंप्यूटर नेटवर्क हो सकता है, कॉलेज का हो सकता है, हॉस्पिटल का हो सकता है, एंड वाइस वर्सा। तो इस तरह की डिफरेंट क्लासिफिकेशंस अवेलेबल हैं, लेकिन एक तरीके से जिस तरीके से हम कंप्यूटर नेटवर्क्स को क्लासिफाई कर सकते हैं वो है साइज बेस्ड क्लासिफिकेशन। जी हाँ, तो आ, इस क्लासिफिकेशन के अंदर हम कंप्यूटर नेटवर्क्स को तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, LAN, MAN और WAN. तो सबसे छोटा जो कंप्यूटर नेटवर्क होता है वो होता है LAN, उससे बड़े को MAN कहते हैं और सबसे बड़े को WAN कहते हैं। तो जो सबसे छोटा कंप्यूटर नेटवर्क होता है उसको हम कहते हैं Local Area Network. जो उससे थोड़ा सा बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क होता है उसको हम कहते हैं Metropolitan Area Network. और सबसे बड़ा जो कंप्यूटर नेटवर्क होता है उसको हम Wide Area Network कहते हैं according to size based classification. तो दोस्तों, अब हम डिस्कस करते हैं कि Local Area Network या LAN किसे कहते हैं। तो सबसे simple example local area network की जो हो सकती है वो है आपके घर के अंदर जो नेटवर्क है। Let suppose आपके पास एक डेस्कटॉप कंप्यूटर है, आपके पास एक लैपटॉप है, आपके डैड के पास टैबलेट पीसी है और आपके भाई के पास जो है वो mobile phone, smartphone available है। और जब आप इन सब कंप्यूटर्स को किसी खास पर्पस के लिए कनेक्ट कर देंगे तो ये आपका Local Area Network बन जाएगा। सपोज करते हैं कि हमारे पास एक ही प्रिंटर है और वो हम सब लोगों ने शेयर करना है, तो जिस सोर्स को हमने शेयर करना है जो कि प्रिंटर है, तो आप लैपटॉप से भी उसको प्रिंट लेना चाह रहे हैं, टैबलेट से भी और आ, मोबाइल फोन से भी और डेस्कटॉप से भी, तो आप डेस्कटॉप के साथ प्रिंटर को अटैच कर देते हैं और बाकी कंप्यूटर्स जो हैं उनको आप अपने अगर वायरलेस कनेक्शन के जरिए या फिर केबल्स के जरिए अपने डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट कर देते हैं, तो ये सिंपल एग्जांपल आपकी हो जाएगी LAN की। इसके अलावा आप, आप LAN की एक एग्जांपल ये भी हो सकती है, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि हम कंप्यूटर नेटवर्क्स या तो रिसोर्स शेयरिंग के लिए बनाते हैं या फिर हम कंप्यूटर नेटवर्क्स डाटा शेयरिंग के लिए भी बना सकते हैं। Let us suppose हमारा जो स्मार्ट टीवी है, हमारे पास इस तरह का टीवी कनेक्शन है कि हम अपने जो टीवी प्रोग्राम्स हैं वो रिकॉर्ड कर सकते हैं बाद में देखने के लिए। तो इस रिकॉर्डर को हम अपने कंप्यूटर के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, हम अपने टैबलेट के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं वाईफाई के जरिए, या फिर हम मोबाइल फोन के जरिए को भी अटैच कर सकते हैं इस रिकॉर्डर के जरिए। इस सूरत में हमने LAN बनाई जो है वो हमने बनाई है टू शेयर डाटा, और वो जो डाटा है वो आपकी मूवीज भी हो सकती हैं, आपके टीवी प्रोग्राम्स भी हो सकते हैं, जो भी चीज़ आपने इस रिकॉर्डर में सेव की थी वो आप अपने LAN के जरिए शेयर कर सकते हैं। तो LAN जो छोटे बिजनेसेस होते हैं वो भी LAN को यूज करते हैं, और LAN आप ये समझ लें यूजुअली एक ही बिल्डिंग के अंदर जो लोकल एरिया में आप कंप्यूटर्स को कनेक्ट करते हैं उसको हम LAN का नाम देते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम डिस्कस करेंगे कि MAN क्या होता है। Thank you very much. Please subscribe करें और ifactner डॉट कॉम को विजिट करें।